हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं सीबीएसई ने कुछ क्लासेस के syllabus को रिवाइज कर दिया। अब जो रिवाइज्ड syllabus है उसके अकॉर्डिंगली अलग-अलग क्लास में क्या-क्या कोर्सेस अब पढ़ने हैं, क्योंकि यह ह्यूमन नेचर है कि हम जिस क्लास में होते हैं हम सबसे पहले उस क्लास का syllabus जानना है, क्योंकि syllabus के अकॉर्डिंगली ही अपनी प्रिपरेशन और उसी के अकॉर्डिंगली हमें मार्क्स मिलते हैं। ठीक, तो सबसे पहले ये जानना चाहते हैं कि syllabus क्या है, उसके बाद जानेंगे कि एग्ज़ाम कब होगा, उसका पैटर्न क्या है, वह सभी हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले syllabus की बात। अगर कहीं भी आपको एक प्रिस्क्राइब्ड syllabus दे दिया गया और कुछ दिनों बाद हमें ये पता चल जाए कि इस syllabus में तो कुछ तो डिलीट कर दिया गया, बड़ी खुशी होती है कि अब तो हमें ये नहीं पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अदरवाइज तो हमें पूरा ही पढ़ना पड़ता। लेकिन अगर किसी ने बता दिया, यहाँ सीबीएसई ने बता दिया, अब इस syllabus कुछ चैप्टर्स के कुछ टॉपिक्स को डिलीट कर दिया, तो हमें यह जान लेना चाहिए कि उस syllabus के अकॉर्डिंगली क्या-क्या डिलीट किया गया है, किस सब्जेक्ट में किस। हम बात करते हैं 10th Mathematics की। 10th Mathematics में जो चैप्टर्स हैं वह टोटल 15 चैप्टर्स हैं। पहला चैप्टर है रियल नंबर्स, दूसरा चैप्टर है पॉलिनोमियल्स, थर्ड चैप्टर है pair of linear equations in two variables, fourth chapter है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, फिफ्थ चैप्टर है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, सिक्स चैप्टर है ट्रायंगल्स, सेवन चैप्टर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, एट चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री, नाइन चैप्टर है applications of trigonometry, height and distance जिसे हम कहते हैं, टेंथ चैप्टर है सर्कल्स, इलेवेंथ चैप्टर है कंस्ट्रक्शंस, ट्वेल्थ चैप्टर है area related to circles, thirteen chapter है surface areas and volumes, fourteen chapter statistics और फिफ्टीन चैप्टर है प्रोबेबिलिटी। ये है syllabus जो हम पहले से पढ़ते हैं, पहले से पढ़ते आ रहे हैं। अब जो सीबीएसई ने रिवाइज किया है, अब हमें किस किस चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है टू द पॉइंट हम देख, जिससे हमारी प्रिपरेशन अच्छी हो, क्योंकि अब हमें उन टॉपिक्स को नहीं पढ़ना होगा जिसे सीबीएसई ने डिलीट कर। तो बात करते हैं पहले चैप्टर। रियल नंबर्स में एक टॉपिक हुआ करता है यूक्लिड डिवीजन लेमा। तो अब आपको इस टॉपिक को नहीं पढ़ना है, यूक्लिड डिवीजन लेमा को नहीं पढ़ना है। यूक्लिड डिवीजन लेमा, इसे हम लेमा मेथड भी कहते हैं, ये आपको नहीं। अब फिर क्वेश्चन रेज हुआ, इससे रिलेटेड क्या-क्या है हमारे बुक में जिसे अब नहीं पढ़ना है। तो अब मैं आपको बता दूं कि इससे रिलेटेड एक्सरसाइज 1.1 में सेकेंड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन और फिफ्थ क्वेश्चन है जो आपको नहीं, और इससे रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स हैं अब आपको वो भी नहीं करने हैं। जो एग्जाम्पल्स हैं।
वह है क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर ये भी आप। तो इस फर्स्ट चैप्टर रियल नंबर्स में केवल इतने टॉपिक्स को नहीं करना, इतने पार्ट्स को आपको नहीं करना और सब आपको। बात करते हैं second chapter. Second chapter polynomials में डिलीट किया गया है डिवीजन एल्गोरिथम, मीनिंग जो हम एक टॉपिक डिफाइन करते थे पहले, क्या होता था टॉपिक? वह होता था dividend equals to divisor into quotient plus remainder, ये होता था P x equals to G x into R x, sorry into Q x plus R x, ये होता था। इसे हम डिवीजन एल्गोरिथम कहते थे, जिससे हम क्वोशंट और रिमाइंडर और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की कैलकुलेशन करते हैं। तो ये अब आपको नहीं करना है टॉपिक, ध्यान से समझिए, ये टॉपिक आपको नहीं करना है। फिर क्वेश्चन रेज हुआ कि भाई इससे रिलेटेड कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे, एक्सरसाइज क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि एक्सरसाइज 2.3 ये एक पूरी एक्सरसाइज इसी टॉपिक से रिलेटेड है, तो ये आपको नहीं करना। या यूं कहें कि एक्सरसाइज 2.2 के बाद आपको कुछ नहीं करना। पॉलिनॉमियल्स में आपको केवल एक्सरसाइज 2.1 और केवल 2.2 ही, और आगे कुछ करना ही नहीं। ठीक है, कितनी अच्छी बात है, दो एक्सरसाइज से बच गए। ठीक है, तो ये आपको नहीं करना। अब बात करते हैं third chapter pair of linear equations in two variables. जब हम इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं तो इक्वेशन सॉल्व करने के लिए थ्री मेथड्स यूज किए। एक सब्स्टिट्यूशन मेथड, दूसरा एलिमिनेशन मेथड और तीसरा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो इस चैप्टर में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड टॉपिक को हटा दिया गया। Cross multiplication method, cross multiplication method इस टॉपिक को हटा दिया गया। अब जरा ध्यान देने वाली बात यह है कि इससे रिलेटेड एग्जैक्ट क्वेश्चंस नहीं है। एक्सरसाइज में क्वेश्चंस जो दिए गए उसमें मिक्स करके दे दिया गया है। तो आप मिक्स करके, जैसे एक क्वेश्चन मैंने दे दिया कोई एक इक्वेशन सॉल्व करने के लिए, x plus three y equals to five और four x minus three y equals to five, और मैंने कह दिया कि इसको दो मेथड से सॉल्व करें, एलिमिनेशन से भी और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी। तो भाई आप एलिमिनेशन से कर लें, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, क्योंकि अब ये टॉपिक ही आपके syllabus में नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर आते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए थ्री मेथड्स यूज किए जाते हैं। फर्स्ट क्या होता है? Splitting method, middle term splitting. दूसरा होता है कंप्लीटिंग द स्क्वायर्स मेथड और थर्ड होता है फार्मूला मेथड। तो इसमें जो कंप्लीटिंग द स्क्वायर्स मेथड है वो अब नहीं है, वो अब आपको नहीं पढ़ना, उसे सीबीएसई ने डिलीट कर दिया है। ठीक है, तो इसमें completing, completing the squares method ये अब आपको नहीं करना।
इसको डिलीट कर। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पर आते हैं। भाई अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में कोई फार्मूला तो डिलीट नहीं हुआ, कोई मेथड तो डिलीट नहीं हुआ, मेथड्स तो सारे हैं, लेकिन इसमें एक्सरसाइज 5.3 क्वेश्चन नंबर 14 से आगे आपको नहीं करना। मीनिंग आपको कहां तक करना है? एक्सरसाइज 5.3 क्वेश्चन नंबर 14 तक ही करना है। इसके आगे जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 से आगे, और एक एक्सरसाइज और है ऑप्शनल, वह कौन सा एक्सरसाइज है? एक्सरसाइज 5.4। ये अब आपको नहीं करना, ये डिलीट कर दिया गया। तो कहां तक करना है? एक्सरसाइज 5.3 क्वेश्चन नंबर 14 तक करना है। नेक्स्ट चलते हैं ट्रायंगल्स। भाई ट्रायंगल्स में कोई डिडक्शन नहीं, ट्रायंगल्स में आपको जितने टॉपिक्स हैं बस सभी टॉपिक्स पढ़ने हैं, किसी क्वेश्चन को भी डिलीट नहीं किया। ठीक है, तो ये 100% आपको कवर करना है, 100% आपको पढ़ना है। Next coordinate geometry. Coordinate geometry में एरिया ऑफ ट्रायंगल, ये टॉपिक आपको नहीं करना। अब ये टॉपिक तो नहीं करना, तो इससे रिलेटेड एक्सरसाइज कौन कौन से हैं जो हमें नहीं करने हैं? तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का जो एक्सरसाइज है वह है एक्सरसाइज 7.3, ये अब आपको नहीं, मीनिंग कहां तक आपको करना है? केवल एक्सरसाइज टिल एक्सरसाइज 7 पॉइंट, यही हमें करना। एरिया ऑफ ट्रायंगल नहीं करना, इससे रिलेटेड एक्सरसाइज 7.3। बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्री में। भाई ट्रिग्नोमेट्री में एक टॉपिक को डिलीट किया गया। कौन सा टॉपिक है वो? कॉम्प्लीमेंट्री। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स याद करें, 90 को हमने ब्रेक किया था, 90 को ब्रेक किया था। 90 को ब्रेक करते हैं कैसे? जैसे 90 को हमने ब्रेक कर दिया 40 और 50 में, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो स्टैंडर्ड एंगल्स हों। तो जो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं उसे हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल से रिलेटेड क्वेश्चंस। अब ये डिलीट कर दिया, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस डिलीट कर दिए गए। तो अब क्वेश्चन फिर रेज हुआ कि भाई इससे रिलेटेड एक्सरसाइज कौन सा है? तो इससे रिलेटेड जो एक्सरसाइज है वह है 8.3, और इससे रिलेटेड जो एग्जांपल्स हैं वह है नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ। ध्यान रहे ये हम बात कर रहे हैं NCERT बुक, क्योंकि ये पहले ही मैंने लिख दिया है। देखें टेंथ मैथ्स NCERT बुक, हम NCERT बुक की ही बात कर रहे हैं क्योंकि उसी के अकॉर्डिंगली एक्सरसाइज को मैं डिफाइन कर रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट, एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। तो ये अच्छा, ट्रिगो में एक बात तो क्लियर हो गई कि हमें एक्सरसाइज 8.3 नहीं करना और इससे रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स हैं क्वेश्चन एग्जाम्पल 9, 10 और 11 ये भी नहीं करना है और सभी करने। Applications of trigo, applications of trigo में भी कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, सब कुछ हमें करना है कंप्लीट। और अच्छी बात यह है एक ही एक्सरसाइज है वो हमें कंप्लीट करना है, कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं। सर्कल्स, सर्कल्स में भी कोई डिडक्शन नहीं है, 100% आपको कंप्लीट करना है। ठीक है, जितने क्वेश्चंस के पैटर्न है, कोई भी टॉपिक है, वह सभी हमें यूज करने हैं और उन सभी से रिलेटेड क्वेश्चंस। नेक्स्ट आता है कंस्ट्रक्शंस। कंस्ट्रक्शंस में रेशियो के बेस पर हम कुछ क्वेश्चंस की कंस्ट्रक्शन करते हैं। Ratio, ratio meaning internal angles का रेशियो होता है और एक्सटर्नल एंगल्स का रेशियो। तो जो एक्सटर्नल एंगल्स का रेशियो है उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को डिलीट कर दिया। क्या है? एक्सटर्नल रेशियोज को डिलीट कर दिया गया है। रेशियो अगर आप कैलकुलेट करते हैं, रेशियो रिलेटेड टू या रेशियो टू एक्सटर्नल एंगल्स, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होगा वो हमें नहीं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं area related to circle. Area related to circle में हम बहुत सारे टॉपिक्स कैलकुलेट करते हैं, लेकिन इसमें जो सेगमेंट का एरिया हमें कैलकुलेट करना होता है वो अब हमें नहीं। तो क्या डिलीट हुआ है? एरिया ऑफ सेगमेंट, ये अब हमें नहीं करना। अब इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन, क्योंकि इससे रिलेटेड एग्जैक्ट एक एक्सरसाइज आपको नहीं मिलेगी, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिलेंगे, तो जो क्वेश्चंस इससे रिलेटेड मिलेंगे वो हमें नहीं करना। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, इस सरफेस एरिया वॉल्यूम में फ्रस्टम एक टॉपिक होता है, कोन के बेस पर कैलकुलेट किया जाता है, वो अब आपको नहीं करना। क्या डिलीट हुआ है? फ्रस्टम, ये डिलीट कर दिया। अब इससे रिलेटेड एक्सरसाइज है क्या कोई? हाँ बिल्कुल है, वह है एक्सरसाइज 13.4, ये अब आपको डिलीट कर देना है। या आप यूँ कहें कि 13.3 तक आपको क्वेश्चंस करना, एक्सरसाइज 13.1, 13.2, 13.3 तक ही करने हैं, उसके आगे नहीं। नेक्स्ट है स्टैटिस्टिक्स। भाई स्टैटिस्टिक्स में हम मीन मीडियन मोड कैलकुलेट करते हैं। मीन कैलकुलेट करने के लिए हम एक मेथड यूज करते हैं, डायरेक्ट मेथड, फिर यूज करते हैं एज्यूम मीन, एज्यूम मीन मेथड, फिर यूज करते हैं स्टेप डेविएशन मेथड। तो स्टेप डेविएशन मेथड जिसे हम मीन को कैलकुलेट करने में यूज करते हैं वो अब आपको नहीं, क्या नहीं करना है, स्टेप डेविएशन मेथड जिसे हम यूज करते हैं मीन कैलकुलेट करने में। तो हम मीन तो कैलकुलेट करेंगे ही करेंगे, लेकिन मीन कैलकुलेट करने में जो स्टेप डेविएशन मेथड यूज होने वाला है वो अब आपको नहीं करना। और क्या नहीं करना? लेस देन और more than meaning frequency distribution का डायग्राम ग्राफ पेपर पर शो करते थे जिसे ओजाइव्स कहा जाता था, वो भी अब आपको नहीं करना, वो भी सीबीएसई ने डिलीट कर दिया। क्या क्या? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का diagram, diagram of cumulative frequency distribution, cumulative frequency distribution जिसे हम ओजाइव्स कहते हैं, ये डिलीट कर दिया। नेक्स्ट चैप्टर आता है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी में कोई डिडक्शन नहीं, प्रोबेबिलिटी में एक ही फार्मूला है, उसी से रिलेटेड सारे आपको कैलकुलेट करने हैं, तो इसमें कोई डिडक्शन। अब ये आपके चैप्टर्स थे और उसमें क्या-क्या डिलीट किया गया है वो मैंने बता दिया। अब आप जब एग्जाम की प्रिपरेशन करें तो इसी।